पुनम, त् vanem स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल यूट्मर दोस्ट, Poonam में दोस्तों आज की वीडियो में हम जानेंगे फिलिपकर्ट जोईली हॉल मतब फिलिपकर्ट के यारिंग्स हैं जो मैंने मंगवाएं हैं मैंने फ्लिपकार्ट पे देखा यारिंग्स जो है इतने जादा पसंद आए कि मैंने बगएर सोचे समझे इनको आडर कर दिया क्योंकि यह earrings इतने ज़्यादा खुड़सूरत थे और इतने ज़्यादा बड़े थे क्योंकि बड़े earrings मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है यह जो earrings इसको मैं किसी के साथ वियर कर सकती थी चाहें में ड्रस, साड़ी, मतलब गाउन, लहंगे, सब के साथ इसको वियर कर सकती थी बगयर सोचे समझे मैंने इनको कर दिया आडर, मैंने इनको मंगवा लिया यह मुझे किस तरीके से रिसीब हुए हैं, कैसे earrings हैं, कितने earrings हैं, सब जानेगे आज के वीडियो में अभी तक ने किया ना, वीडियो को सुरू करने इस पहले आप से रिक्वेश्ट है कि अगर आप मेरे चनल को भी तक सब्सक्राइब ने किया है, तो प्लीज मेरे चनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा, घंटी जरूर बजा लेना ताकि नोटिफिकेशन आप तक धुझे पेक्ज सब्सक्राइब उनन आप से में निकाल दी तक जरूरो में deine सब्सक्राइब जरूरो में एलीज टार भी तक प्लेज किभी दिजिज की हर्वी सब्सक्राइब 30 तो सबसे पहले यह है इसका बिल तो दोस्तों जो हमारा पहला यारिंस है वो है कुछ इस तरीके से खोल के देखते हैं क्योंकि ऐसे समझ में नहीं आता है तो जो पहला वाला यारिंस है वो है कुछ इस तरीके का सुन्दर लग रहा है ना दोस्तों बहुत ही बड़ा पीस है मतब इसका जो उपर का टॉपस है ना वो भी बहुत अच्छा है सुन्दर सा है एंड इसके जो नीचे जो जुमकी है वो भी बहुत सुन्दर लग रही है एंड इसका जो कलर है वो है गोल्डन मैं आपको एक दम स इसका वर्क दिया गया है एंड इतना सुंदर लग रहा था मतब पूछो ही ना तुरंट मैंने मंगवाया इसको एंड मैंने जैसा मंगवाया था मुझे वैसे ही सेम पीस पेसीव हुआ है एंड मैं बहुत ज़ादा खुस हूं इस यरिंग से तो मुझे बहुत ज़ादा पसंद आए परसली मैं बहुत ज़ादा खुस हूं इस यरिंग से एंड दूसरा वाला जो यरिंग से वो कैसा है आईए वो भी देख लेते हैं फिर दोनों यरिंग को वीर करके आपको दिखा दूँगी कि वीर करने दोनों साथ में ही मिले हैं कितने के हैं वो हम आगे वीडियो में देखेंगे पहले तो आप देख लीजिए एंड उस वाले यरिंग से मतलब जो मैंने पहले दिखाया है ये वाला यरिंग हाँ ये वाला यरिंग मतलब इस वाले यरिंग की तोड़ी सी लेंथ जो है वो थोड़ी सी बड़ी है और इसका जो उपर का टॉप से वो बहुत ज़दा बड़ा है और इसका जो है वो नीचे वाला बड़ा है जो जुमकी है वो बड़ा है लेकिन दोस्तों इस वाले से ज्यादा बैटर मुझे यह वाला लगा वैसे दोनों इस फाली की से ज्यादा अच्छी मुझे ये वाली लगी यकीन मुझे बहुत ज़दा खुसी महां अक्चली में इसी वाली जुम्की को देख के यह जो ओडर करी थी and बहाँ ज़दा सुंदर लगी and मैंने सुचा इसको अगर order कर रहे हैं उसाथ में एक और मिल रही है थोड़े से price का थोड़ा सांता था तो मैंने दोनों मंग वाली and दोनों जुंकी अपनी अपनी जगे पे बहाँ ज़दा सुंदर है and इस पे देख पा रहे हैं आप ये ऊपर देखे ये कुंदन का वर्क दिया गया and नीचे ये ये दिखे नीचे मोती का वर्क दिया गया and ये जुंकी जो है एकदम से बड़ा साइज है बिग जुंकी है and आप ये जो जुंकी है इसको साड़ी के साथ, सूट के साथ, लेंगे के साथ, गाउन के साथ, हार एक की साथ आप इसको वियर कर सकते हैं और महती अवसम सी लगती है, मतलब मुझे बहुत ज़दा पसंद आई ये जुमकी एंड आप इसको बिलकुल जब वियर करेंगे तो एकदम से जो गोल्ड वाली होती, फीलिंग होती है आप वो ये जुमकी देती है बस इस जुमकी की थोड़ी सी एक मतलब जो निगेटी पॉइंट है वो मुझे ये लगा कि ये जुमकी है बहुत ज़दा भारी है मतलब आप एक दो घंटे इसको वियर कर सकते हैं इसे ज़दा आप इसको वियर नहीं कर सकते हैं एंड दोस्तों ये जो जुमकी है ये बहुत ज़दा हैवी है आप इसको एक दो घंटे आराम से वियर कर सकते हैं इसके बाद जो कान है वो मतलब ऐसा लग रहा है कि नीचे बहुत जादा हैवी है यह जुमकी लेकिन हाँ एक दो बंटे आप इसको आराम से वियर कर सकते हैं मैंने इसको एक वेडिंग में पहना था दर मुझे बहुत जादा पसंद आई बहुत जादा खुबसूरत लगी आपको कौन से वाली जुमकी जादा अच्छी लगी है पहली या दूसरी वाली आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताईए और आप इसको वियर करके दिखा देती हूं आपको कि वियर करने के बाद यह जुमकी है वो कैसी लगती है तो यह दूखिए दोस्तों यह इसको मैंने कर लिया है वियर एंड यह पार्टी वियर यारिंग जुमकी है मतब बहुत ज़दा सुन्दर लग रही है यह दिखी मतब वीडियो में आपको एकदम से क्लोज अप करके दिखा रही हूं ताकि आपको इसकी जो लेंथ है मतब कितना इसका साइज है वो आपको परफेक्ट समझ में आए तो यह कुछ इस तरीकी से लग रही है आप देख पा रहे है ना सुन्दर बहुत है बस इसका निकेटिव पॉइंट यही है कि यह जो जुमकी है यह जुमकी जो है वो बहुत ज़दा हैवी है मतब लाइट वेड जुमकी नहीं है बहुत ज़दा हैवी है और बहुत ज़दा बड़ी है तो अगर आपके कान जो ह बात वही है कि थोड़ा सा हैवी है तो यह रही आपकी पहली वाली एंड दूसरी वाली भी वेयर करके दिखा देती हूं एंड यह देखिए दूसरी वाली जुमकी यह देखिए तब साइस का बहुत बड़ा है एंड यह भी बहुत जादा हैवी है यह जो नीचे की डोकरी है वो बहुत ज़ादा हैवी है लेकिन सुन्तर बहुत लग रही थी तो मैंने इसको मंगवा लिया आपको कौन से वाली जुमकि अच्छी लग रही है आप मुझे जरूर बताइएगा अगर आपके कान इसको सह सकते हैं ताप आप इसको जरूर और कीजे और मुझे परसनली दो